Hello student, welcome to a class. हम F Y B com first semester कर रहे हैं। आज हमने नया टॉपिक स्टार्ट करना है, final account of manufacturing concern. हमने ऑलरेडी इसके ऊपर departmental account, capital and revenue और Inventory Valuation, ये तीनों चैप्टर हमने कंप्लीट कर दिया है। यहाँ देखो आई बटन आएगा, वहाँ पे भी आप चेक करें, और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी सारे टॉपिक के जो वीडियो हैं उसके लिंक दिए हैं, वहाँ पे भी चेक करें। तो आज हम नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं, final account of manufacturing concern, यानी ये Manufacturing account कहा जाता है इसे। So it is same like ये फाइनल अकाउंट जो आपने इलेवेंथ में किया था, सोल ट्रेडिंग कंसर्न था, जिसमें एक ही ओनर होता है, तो यहाँ पे भी एक ही ओनर रहता है, मगर जो मेन यहाँ पे पार्ट है वो Manufacturing account करके। तो इसमें ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे हम। तो आप अगर ट्वेल्थ स्टैंडर्ड या इलेवेंथ स्टैंडर्ड का अकाउंट देखेंगे तो आपको क्लियर आइडिया मिल जाएगा। तो यहाँ पे वापस देखो आई बटन आएगा, इलेवेंथ का जो फाइनल अकाउंट है उसमें पूरा डिटेल में आपको बताया गया है, तो वहाँ पे आप चेक करेंगे आपको समझ में आ जाएगा कि फाइनल अकाउंट क्या है। जो स्पेशल है F Y B com है, ये Manufacturing account से रिलेटेड है, तो उसके बारे में ज़्यादा डिटेल देखेंगे। तो पहले मैं आपको फॉर्मेट बता दूं कि Manufacturing account जो पूरा बनाएंगे आप फाइनल अकाउंट, इसका फॉर्मेट क्या होगा। तो चलते हैं फॉर्मेट की तरफ। तो बच्चों आप देख सकते हैं पूरा फॉर्मेट मैंने बनाया है। लेफ्ट साइड में आप लेफ्ट पेज में manufacturing and trading account बनाएंगे, तो पूरा पेज में मैक्सिमम Manufacturing account जाएगा, और फिर बॉटम से आपको पांच छह लाइन के लिए सिर्फ ट्रेडिंग अकाउंट बनाना है। उसी तरह से राइट पेज में प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और फिर बैलेंस शीट। इसमें जो मेन पार्ट है मैंने फिर से बताया Manufacturing account है। तो बच्चों इसको समझना बहुत ही आसान है। ट्रेडिंग अकाउंट में जो हमने पहले किया था इलेवन ट्वेल्व में, हमने मैक्सिमम सारी एंट्री जो फैक्ट्री से रिलेटेड होती थी वो हम ट्रेडिंग अकाउंट में डालते थे। वेजेस है, रॉयल्टी है, पावर है, कैरेज है। तो इस टॉपिक में ट्रेडिंग अकाउंट में एक भी एंट्री नहीं आएगी, यानी एक भी एक्सपेंस नहीं आएंगे, सारे एक्सपेंस आपके चले जाएंगे Manufacturing account में। पहला चेंजेस ये। दूसरा चेंजेस ये आपको गुड्स के बारे में डिटेल में आएगा, क्योंकि गुड्स के एक्चुअल में तीन स्टेप होते हैं, तीन फेज होते हैं, तीन शक्लें होती हैं। पहली शक्ल होती है रॉ मटेरियल की, जो कि कच्चा माल कहलाता है। दूसरी शक्ल होती है वर्क इन प्रोग्रेस, यानी आधा कच्चा आधा पक्का। और तीसरी शक्ल होती है फिनिश गुड्स की। तो इसके बारे में आपको ध्यान से समझना है। तो जो रॉ मटेरियल है और वर्क इन प्रोग्रेस है ये फैक्ट्री से रिलेट करता है, इसलिए Manufacturing account में आते हैं। और जो फिनिश गुड्स है वो आपका तैयार माल है, माल अब बेचना है आपको, इसलिए ये ट्रेडिंग अकाउंट में आता है। तो इसका कॉन्सेप्ट समझना है आपको। और इसके अंदर और एक चीज है जो है रॉ मटेरियल कंज्यूम करके।
इसका पैटर्न है, इसका पैटर्न देखो पूरा ड्रॉ किया है, इसको याद कर ले अच्छी तरह से। जैसे opening stock of raw material से आप शुरू करते हैं, उसी में हम ऐड परचेज करते हैं, उसी में हम उसका जो भी ट्रांसपोर्ट एक्सपेंस होगा, लाइक कैरेज है, फ्रेट है, ऑक्ट्रॉय है, कस्टम ड्यूटी है, तो सारे एक्सपेंस जो परचेज ऑफ रॉ मटेरियल से रिलेट करेंगे वो भी आपको यहाँ ऐड करना है। Then as usual purchase return हम माइनस करते थे। हाँ, closing stock of raw material वो यहीं पे माइनस होता है। बेसिकली हम क्या करते हैं कि क्रेडिट साइड लिखते हैं क्लोजिंग स्टॉक, मगर रॉ मटेरियल कंज्यूम का क्लोजिंग स्टॉक होगा वो इसी पैटर्न में आप कैलकुलेट करेंगे, फिर आपका टोटल अमाउंट बाहर आएगा। इस अमाउंट को हम कहते हैं रॉ मटेरियल कंज्यूम। फिर उसके बाद रॉ मटेरियल के बाद क-, आधा कच्चा आधा पक्का माल यानी opening stock of W I P work in progress वो भी यहाँ आएगा। फिर उसके बाद, अ, अब जितने भी फैक्ट्री के खर्चे हैं वो सारे खर्चे आपको यहाँ लिखने हैं। मैंने एग्जाम्पल लिया डेप्रीशिएशन ऑन मशीनरी। मशीनरी का आपको जो एसेट्स में देखो ये मशीनरी आती है, हम इस पर डेप्रीशिएशन वगैरह निकालते हैं। तो नॉर्मली हम क्या करते थे, पहले पीएनएल अकाउंट में लिखते थे, मगर इस टॉपिक में आपको बाइफिकेशन दिया हुआ है, फैक्ट्री का खर्चा जो है वो Manufacturing account में ही आएगा। तो डेप्रीशिएशन मशीनरी यानी मशीनरी कहाँ इस्तेमाल हुई बच्चों, फैक्ट्री में, इसलिए फैक्ट्री का खर्चा या नुकसान जो भी है वो फैक्ट्री में यानी Manufacturing account में ही आएगा। इसके अलावा और भी एंट्री हैं, जैसे फॉर एग्जांपल वेजेस है, पावर एंड फ्यूल है, वर्क, वर्क यानी फैक्ट्री बोलते हैं बच्चों, इसको याद रखें। वर्क मैनेजर सैलरी है, हीटिंग है, रिपेयर टू मशीनरी है, फैक्ट्री इंश्योरेंस या फैक्ट्री रेंट। तो बच्चों आप देखेंगे ये सब के सब एग्जाम्पल है फैक्ट्री के खर्चे के, तो ये भी आपके Manufacturing account में डेबिट साइड आएँगे। फिर आपका Manufacturing account क्रेडिट साइड में दो ही एंट्री आएँगी बच्चों, या तो सेल ऑफ स्क्रैप यानी भंगार वगैरह फैक्ट्री में बहुत निकलता है, तो अगर आपने बेच दिया, भंगार बेचा तो भी आएगा मैन्युफैक्चरिंग क्रेडिट, और क्लोजिंग स्टॉक ऑफ WIP ये भी आएगा Manufacturing account में क्रेडिट साइड। अब बच्चों फिर आप Manufacturing account बंद करेंगे तो आपका हमेशा डेबिट साइड बड़ा होगा, तो डेबिट को क्रेडिट से माइनस करोगे तो आपका आंसर यही आएगा, और इसको नाम देना है बाय ट्रेडिंग अकाउंट और ब्रैकेट में लिखे कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन ट्रांसफर। हम कहाँ ट्रांसफर करने वाले हैं, क्योंकि इसके बाद आ जाएगा हम ट्रेडिंग अकाउंट में। तो आप ये बैलेंसिंग फिगर आप यहाँ देखेंगे, ट्रेडिंग अकाउंट में आपको डेबिट साइड लिखना है और यहाँ पे नाम उल्टा लिखना है, to manufacturing account cost of production transfer. ठीक है, ये बैलेंसिंग फिगर समझ ले आप। फिर इसके बाद ट्रेडिंग अकाउंट है, ट्रेडिंग अकाउंट को भी हल्का सा समझ ले। रॉ मटेरियल हो गया, WIP हो गया। अब क्या बच्चों, फिनिश गुड्स, तो opening stock of finish goods debit में, closing stock of finish goods credit में, और Manufacturing account ये तो आपका बैलेंसिंग फिगर आ चुका है। और फिर क्रेडिट में यहाँ पे थोड़ा ध्यान देना है यहाँ, क्योंकि गुड्स के बारे में आएगा, तो जैसे सेल्स आपका गुड्स सोल्ड हो रहा है तो ये भी ट्रेडिंग अकाउंट क्रेडिट, रिटर्न है तो माइनस कर दें।
फिर इसके बाद जो भी गुड्स से रिलेटेड एडजस्टमेंट होंगे, जैसे यहाँ मैंने एग्जांपल लिया गुड डिस्ट्रॉयड बाय फायर, तो goods withdrawn by partner, good loss in accident, good loss in natural calamities, तो कुछ भी गुड्स के बारे में अगर एडजस्टमेंट आता है तो वो भी आएगा आपका ट्रेडिंग अकाउंट में क्रेडिट साइड। फिर आपको तो पता ही है, फिर ट्रेडिंग अकाउंट बंद करते हैं तो डेबिट में आंसर आता है तो ग्रॉस प्रॉफिट, क्रेडिट में आंसर आता है ग्रॉस लॉस, और ये दोनों ही आए तो कहाँ जाएंगे ये प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में अपोजिट साइड। देखो ग्रॉस प्रॉफिट क्रेडिट में आया, ग्रॉस लॉस डेबिट में, तो दोनों में से कोई भी एक ही आता है। तो ये अब यहां से आपका नॉर्मल फाइनल अकाउंट शुरू हो जाता है जो हमने पहले किया था। तो फिर से बता रहा हूं आपको, Manufacturing account पे ध्यान देना है और ट्रेडिंग अकाउंट में तो खाली फिनिश गुड्स की एंट्री आती है और सेल्स की, और कभी कभार गुड्स के बारे में आया तो वो क्रेडिट में आप डाल दें। और फिर Manufacturing account में रॉ मटेरियल कंज्यूम का ये पैटर्न है, इसको याद रखें। अब पीएनएल अकाउंट में एक चीज बता दूं आपको, देखो बच्चों पीएनएल अकाउंट में आप जो डेबिट साइड में है, हमने तो पहले भी किया था, मगर इसको याद रखें कि ये आपका ऑफिस का खर्चा और सेलिंग एक्सपेंस का खर्चा, तो ये दो चीज भी आपको याद रखना है। देखो मैंने दो हेडिंग दी, एक सैलरी और डेप्रिसिएशन, मशीनरी, ये ऑफिशियल एक्सपेंस है तो ये इधर आया। फिर एडवर्टीजमेंट है या डेप्रिसिएशन डिलीवरी वैन है, ये आपका सेलिंग एक्सपेंस है, ये इसलिए यहाँ आया। तो एक्सपेंस की हेडिंग भी आपको याद रखना है कि भाई ऑफिशियल खर्चा है तो पीएनएल डेबिट, सेलिंग एक्सपेंस है तो पीएनएल डेबिट, फैक्ट्री का खर्चा है तो मैन्युफैक्चरिंग डेबिट। तो ये तीन जगह आपको याद रखनी है। और एक चीज देखो बच्चों, यहाँ मैंने स्पेशल एंड डेप्रीशिएशन का एग्जाम्पल ज्यादा लिया। जैसे यहाँ पे देखो डेप्रीशिएशन मशीनरी बोला तो मशीनरी कहाँ यूज होती है बच्चों? फैक्ट्री में, इसलिए फैक्ट्री खर्चा मैन्युफैक्चरिंग में गया। फर्नीचर कहाँ यूज होता है बच्चों? ऑफिस में, तो इसलिए ऑफिशियल खर्चा है तो डेप्रीशिएशन फर्नीचर आप जब बैलेंस शीट में कैलकुलेट करेंगे तो उसका सेकेंड इफेक्ट आएगा पीएनएल में। उसी तरह से देखो डिलीवरी वैन लिया है मैंने, तो डिलीवरी वैन यानी ये सेलिंग एक्सपेंस है, तो ये तो ऑफिस में, अ, फैक्ट्री में यूज नहीं होती है, इसका एक्सपेंस रिलेट करता है सेलिंग एक्सपेंस से। तो ये कॉन्सेप्ट आपको ध्यान रखना है Manufacturing account करते वक्त। फैक्ट्री का खर्चा है तो मैन्युफैक्चरिंग डेबिट, ऑफिस और सेलिंग खर्चा है तो पीएनएल अकाउंट डेबिट। फिर नॉर्मल जो अगर क्रेडिट एंट्री है क्रेडिट में लिखें, फिर इसको भी क्लोज करें तो नेट प्रॉफिट नेट लॉस आता है आपका। नेट प्रॉफिट आवे तो Capital में ऐड, नेट लॉस आवे तो Capital में माइनस, तो ये भी आपको पता ही है। फिर Capital का कैलकुलेशन, हाँ ड्राइंग वगैरह है वो भी लेस कर दे। नेट प्रॉफिट नेट लॉस दोनों में से एक ही आएगा, दोनों नहीं आता है। तो जो भी आएगा, मैंने एग्जाम्पल लिया, प्रोफॉर्मा बताया, तो आपको समझ में आसानी सम, आसानी लगे आपके लिए। फिर आप क्या करेंगे, बैलेंस शीट क्लोज करेंगे। फिर बैलेंस शीट क्या हो जाएगा आपका, टैली। हाँ, और एक चीज देखो, क्लोजिंग स्टॉक के ध्यान दें आप, तो जितने भी क्लोजिंग स्टॉक हैं, चाहे वो रॉ मटेरियल का क्लोजिंग स्टॉक हो चाहे वो डब्ल्यू I P का क्लोजिंग स्टॉक हो, चाहे वो फिनिश गुड्स का क्लोजिंग स्टॉक हो, इनके सेकेंड इफेक्ट तो डालते ही क्योंकि एडजस्टमेंट एरिया ये, तो एडजस्टमेंट का सेकेंड इफेक्ट हम क्या करते हैं, बैलेंस शीट में एसेट साइड लिखते हैं। तो तीनों का नाम आया तो तीनों आप यहाँ लिखें, इनर कॉलम में लिखें, फिर इनको टोटल करके बाहर कर दें। तो क्लोजिंग स्टॉक के ऊपर भी ध्यान देना है आपको, और क्योंकि ये एडजस्टमेंट में आएगा और तीन अलग जगह कैलकुलेशन होगा, मगर सेकेंड इफेक्ट जो बैलेंस शीट एसेट्स में आएगा वो एक साथ आपको लिखना है। और बैलेंस शीट में ज्यादा एग्जाम्पल लिया नहीं मैंने, आपको तो पता ही है, डेप्रिसिएशन वगैरह हो माइनस करें, आरडीडी हो तो डेटर से माइनस करें एंड ऑल दैट। तो इस तरह से मैंने आपको प्रोफॉर्मा समझा दिया आपको। तो प्रोफॉर्मा फिर से बोलूं, फैक्ट्री से रिलेट करेगा तो manufacturing account debit, ऑफिस और सेलिंग एक्सपेंस रहेगा तो पीएनएल अकाउंट डेबिट। और डेप्रिसिएशन में खास तौर पे ध्यान देना है कि एसेट कहाँ इस्तेमाल हो रहा है, फैक्ट्री में हो रहा है तो फैक्ट्री में लिखें, एसेट्स अगर ऑफिस में हो रहा है तो उसका डेप्रिसिएशन पीएनएल में लिखें। तो बच्चों प्रोफॉर्मा मैंने आपको क्लियर बता दिया आपको, मैन्युफैक्चरिंग के एग्जाम्पल भी याद रखें कौन से कौन से एक्सपेंसेस और आते हैं। तो सिंपल है, आपके जहन में रहे फैक्ट्री का खर्चा है। तो अब एक सम भी कर लेते हैं ताकि आपको और क्लियर आइडिया मिल जाए। तो हम चलते हैं सम नंबर वन की तरफ। तो the trial balance of mister Rohan as on, आपको ये ट्रायल बैलेंस दिया है डेबिट क्रेडिट, और फिर आपको एक एडजस्टमेंट भी आएंगे। तो बेसिकली वो जो हमने फाइनल अकाउंट इलेवन ट्वेल्व में किए थे प्रोसीजर वही करेंगे। पहले हम क्या करेंगे, टिक मार्क कर लेंगे। तो जैसे रॉ मटेरियल है तो ये कहाँ लिखना आपको, Manufacturing account में। वर्किंग प्रोग्रेस ये भी Manufacturing account में। फिनिश गुड्स ये कहाँ जाएगा, ट्रेडिंग अकाउंट में। ठीक है, तो ये ओपनिंग स्टॉक हो गया। कैरेज इनवर्ड ये परचेज से रिलेट करता है ऑफ रॉ मटेरियल, तो ये भी जाएगा Manufacturing account में, मगर आपको रॉ मटेरियल में ऐड करना है। तो इसके आगे आरएमबी लिख लें आप, तो आपको याद रहेगा कि भाई ये कैरेज इनवर्ड रॉ मटेरियल में जाके मुझे ऐड करना है। फिर कैरेज आउटवर्ड, अब ये ट्रांसपोर्ट एक्सपेंस है, माल बेचने का यानी सेलिंग एक्सपेंस है, तो सेलिंग एक्सपेंस कहाँ जाएगा, profit and loss. Debtor assets हैं, वेजेस, अब ये वेजेस फैक्ट्री का खर्चा है तो कहाँ जाएगा बच्चों, manufacturing account. Salary of work manager, work word डाल दिया, अगर वर्क वर्ड नहीं होता तो ये जाता पीएनएल में। वर्क का मतलब पहले बताया मैंने आपको, वर्क का मतलब होता है फैक्ट्री, यानी फैक्ट्री का खर्चा तो कहाँ जाएगा बच्चों, Manufacturing account में। रिपेयर टू मशीनरी, मशीनरी को रिपेयर करने का खर्चा हो, मशीनरी कहाँ इस्तेमाल होती है, मैन्युफैक्चरिंग में। फिर है ऑफिस इंश्योरेंस, क्लियरली बोला ऑफिस, ऑफिस खर्चा कहाँ जाता है, PNL. Advertisement, selling expense PNL. Machinery assets है। परचेज, परचेज हमेशा हम लोग क्या करते हैं, रॉ मटेरियल ही परचेज करते हैं, जो कि जाएगा मैन्युफैक्चरिंग में, और इसके आगे भी आप लिखें रॉ मटेरियल, तो आपको जहन में रहे कि भाई ये रॉ मटेरियल और ये रॉ मटेरियल आपको ओपनिंग रॉ मटेरियल में ऐड करना है। फिर है फर्नीचर, ये तो एसेट्स है आपका, capital लाइबिलिटी है, सेल्स ट्रेडिंग अकाउंट। फिर सेल ऑफ स्क्रैप, भंगार बेच रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग में जाएगा।
कमीशन पीएनएल एंट्री है, creditor liability, bills payable liability, bank loan भी लायबिलिटी। तो इस तरह से टिक मार्क हमने कर लिया। तो आरएम पे स्पेशल ध्यान देना कि कौन सी कौन सी एंट्री आरएम है, तो आरएम में जाके आपको ऐड करना है और आरएम लिखे यहाँ पे तो आपको याद रहेगा। अब चलते हैं एडजस्टमेंट की तरफ। पहला एडजस्टमेंट है closing stock, raw material, WIP और फिनिश गुड्स। ये तो क्या करना है आपको, रॉ मटेरियल वाला तो ये भी आरएम में जाएगा, मगर आरएम में जाके ये माइनस होगा। डब्ल्यूआईपी मैन्युफैक्चरिंग क्रेडिट और finish goods, trading account credit, और इन तीनों का सेकेंड इफेक्ट बैलेंस शीट में एसेट साइड। ठीक है, सम के टाइम देखेंगे इसको। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस, वेजेस और इंश्योरेंस। वेजेस पे आउटस्टैंडिंग यानी टिक मार्क करते हैं हम लोग, तो इसको भी टिक मार्क कर लेते हैं, और इंश्योरेंस है इसको भी टिक मार्क करते हैं। आउटस्टैंडिंग यानी हमें ऐड करना है। देखो एडजस्टमेंट के ऊपर ज्यादा हम डिस्कशन नहीं कर रहे हैं, क्योंकि एडजस्टमेंट पे देखो अगर आपको पूरा डिटेल समझना है तो एक और वीडियो है मेरा एडजस्टमेंट के ऊपर, तो यहाँ पर जो आई बटन है वहां पे आप चेक करेंगे तो आपको फाइनल अकाउंट के सारे एडजस्टमेंट उसके अंदर मिल जाएंगे, तो वहां से आप चेक कर सकते हैं। तो फिलहाल हम डायरेक्ट करेंगे, वेजेस आउटस्टैंडिंग है तो बारह हजार इसमें ऐड करेंगे, इंश्योरेंस आउटस्टैंडिंग है तो इंश्योरेंस में भी हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे। और सेकेंड इफेक्ट कहाँ जाता है आउटस्टैंडिंग का, बैलेंस शीट लायबिलिटी साइड। फिर है डेप्रिशिएट मशीनरी और फर्नीचर, तो मशीनरी को भी टिक मार्क कर लेते हैं और फर्नीचर को भी टिक मार्क कर लेते हैं। डेप्रिशिएशन यानी माइनस करना है, और सेकेंड इफेक्ट कहाँ जाता है हमारा, पहले तो हम पीएनएल में लिखते थे, मगर अब यहाँ पे ध्यान देना क्योंकि मशीनरी इस्तेमाल होती है फैक्ट्री में, यानी डेप्रिशिएशन ऑफ मशीनरी जाएगा Manufacturing account में, और डेप्रिशिएशन ऑफ फर्नीचर जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, क्योंकि ये ऑफिस का एसेट्स है। तो एडजस्टमेंट सारे मुकम्मल हुए। उनका क्वेश्चन है prepare manufacturing account, trading account and P&L account and the balance sheet as on that date. तो हम बैलेंस शीट वगैरह बनाएंगे, इस मैन्युफैक्चरिंग बनाएंगे। प्रोफॉर्मा मैंने आपको ऑलरेडी बना दिया है, क्वेश्चन हमने टिक मार्क कर लिया, एडजस्टमेंट हमने टिक मार्क कर लिया। तो अब चलते हैं हम सम की तरफ। तो सम स्टार्ट करते हैं। फॉर्मेट देखो वो इस तरह बनाया आप, लेफ्ट पेज और राइट पेज। लेफ्ट पेज में पूरा मैन्युफैक्चरिंग, नीचे से पांच छह लाइन सिर्फ ट्रेडिंग अकाउंट के लिए, फिर राइट पेज में पीएनएल और फिर बैलेंस शीट। हाँ, कभी पीएनएल बड़ी हो गई तो फिर आप तीन पेज में सम कर लें, पीएनएल के लिए एक पेज और फिर तीसरा पेज फिर बैलेंस शीट के लिए। ठीक है, हेडिंग दे देते हैं यहाँ पे हम लोग manufacturing and trading account for the year ended. साल नहीं दिया इसलिए डैश मारा हमने, PNL account for the year ended and balance sheet as on. तो सम शुरू करते हैं। पहले क्वेश्चन यहाँ ले लूं मैं यहाँ पे। तो बच्चों क्वेश्चन आ चुका है, पोस्टिंग शुरू करते हैं। पहला पोस्टिंग में देखो हम मैन्युफैक्चरिंग और ट्रेडिंग की एंट्री पूरा करेंगे, क्योंकि क्वेश्चन घड़ी घड़ी में शिफ्ट नहीं कर पाऊंगा। तो पहले आप मैन्युफैक्चरिंग और ट्रेडिंग पूरा खत्म करेंगे, फिर हम पीएनएल और बैलेंस शीट में जाएंगे। तो एमएम देख लेते हैं जो मैन्युफैक्चरिंग के लिए पहले है रॉ मटेरियल ओपनिंग स्टॉक तेईस हजार। तो पहले हेडिंग लिखना आपको, to raw material consumed, full form लिखना आप प्लीज। फिर पहली एंट्री ओपनिंग स्टॉक है तेईस हजार इनर कॉलम में, क्योंकि कैलकुलेशन है हमारा।
फिर W I P, W I P तो हम अलग से लिखते हैं by opening stock of W I P ten thousand. Finish goods, ये ट्रेडिंग अकाउंट का ओपनिंग स्टॉक है तो यहाँ लिख लेते हैं ट्रेडिंग अकाउंट में। फिर कैरेज इनवर्ड है, मैंने बोला था आर एम है, यानी ओपनिंग स्टॉक में जाके ऐड करना है, कैरेज इनवर्ड भी ऐड करना है और ये परचेज दिख रहा है ये भी ऐड करना है, तो परचेज और कैरेज इनवर्ड दोनों ही opening stock of R M में ऐड कर देंगे। और बच्चों देखो यहाँ पे एक लाइन हमेशा लास्ट में छोड़ना है क्योंकि क्लोजिंग स्टॉक आता है ना, एडजस्टमेंट में देखा था हमने, तो एक लाइन छोड़ के आप अगली एंट्री करें। तो और एम कहाँ नजर आ रहा है, वेजेस में बारह हजार, और वेजेस पे टिक मार्क है तो वेजेस लिखेंगे मगर इनर कॉलम में लिखेंगे। और अगला एम है सैलरी ऑफ वर्क मैनेजर, तो ये वर्क मैनेजर टिक मार्क नहीं है तो इसको बाहर लिख देते हैं। फिर रिपेयर टू मशीनरी एम है बारह सौ, टिक मार्क नहीं, इसको भी बाहर लिखेंगे। फिर परचेज तो हमने ऑलरेडी लिख दिया, यानी डेबिट मुकम्मल हुआ, क्रेडिट में एम आ रहा है, अच्छा सेल्स भी है क्योंकि सेल्स कहाँ जाएगा हमारा ट्रेडिंग अकाउंट में, तो ट्रेडिंग अकाउंट में क्रेडिट साइड है ना, डेबिट वाला डेबिट में, क्रेडिट वाला क्रेडिट में, ये फंडा याद रखें आप लोग, बहुत जन यहाँ पे भी कंफ्यूज हो जाता है, डेबिट वाला डेबिट में और क्रेडिट वाला क्रेडिट में, तो सेल्स क्रेडिट में है तो हमने क्रेडिट में लिख दिया ट्रेडिंग अकाउंट में। सेल ऑफ स्क्रैप मैन्युफैक्चरिंग है, है ना, भंगार बेचा आपने तो मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट में क्रेडिट साइड। देन पीएनएल हम फिलहाल नहीं लिख रहे हैं, तो फिलहाल हमने मैन्युफैक्चरिंग और ट्रेडिंग मुकम्मल कर लिया। अब क्वेश्चन को जरा हटा देते हैं यहाँ से और अब पीएनएल और बैलेंस शीट मुकम्मल करते हैं। क्वेश्चन फिर यहाँ ले लूं मैं, चलो अब पीएनएल मुकम्मल करेंगे पहले। तो पीएनएल आपने पी कहाँ लिखा था, कैरेज आउटवर्ड एक हजार, तो कैरेज आउटवर्ड यहाँ लिख लेते हैं। अगला पी लिखा था हमने ऑफिस इंश्योरेंस और उस पर टिक मार्क है तो इनर कॉलम में लिखेंगे दो हजार। फिर अगला पी था एडवर्टीजमेंट, इस पर टिक मार्क नहीं है तो इसको बाहर लिखेंगे। और अगला पी हम पीएनएल मुकम्मल करें यानी पी देख रहे खाली, तो एडवर्टाइजमेंट के बाद और कोई पी नहीं है, क्रेडिट में भी चेक कर लेते, ये रहा पी कमीशन, तो कमीशन आएगा, क्रेडिट है तो क्रेडिट में लिखेंगे दो हजार। तो अब पीएनएल एंट्री मुकम्मल हुई। अब चलते हैं बैलेंस शीट में। बैलेंस शीट में पहला एंट्री डेटर है, एसेट्स हमारा, तो एसेट्स लिख लेते हैं यहाँ पे, और इसमें टिक मार्क नहीं है तो डायरेक्टली हम बाहर लिखेंगे डेटर सोलह हजार। फिर एसेट्स है मशीनरी और इस पर टिक मार्क है तो इनर कॉलम में नब्बे हजार। फिर फर्नीचर, इस पर भी टिक मार्क है इनर कॉलम में forty thousand. Now come to credit side, capital one lakh, और capital बच्चों हमेशा अन-, अंदर लिखना है क्योंकि नेट प्रॉफिट नेट लॉस आता है, तो इसी वजह से capital हमेशा इनर कॉलम। सेल्स तो लिख दिया हमने, commission, creditor, creditor, bills payable, bank loan, तीनों ही लाइबिलिटी है और टिक मार्क नहीं है, तो तीनों यहाँ हम आउटर कॉलम में लिख लेते हैं, क्रेडिटर, बिल्स पेबल और बैंक लोन। तो इस तरह से आपने पूरा ट्रायल बैलेंस मुकम्मल किया, कंप्लीट हुआ। क्वेश्चन हटा देते हैं, तो कुछ इस तरह से नजर आ रहा है आपको। अब क्वेश्चन का सेकेंड हिस्सा है हमारा एडजस्टमेंट, ठीक है, तो एडजस्टमेंट भी यहाँ ले लो। देखो बच्चों, तो पहला एडजस्टमेंट क्लोजिंग स्टॉक के बारे में था, रॉ मटेरियल पंद्रह हजार।
आठ सौ। तो रॉ मटेरियल कंज्यूम में ही जाके आपको लेस करना है, क्रेडिट साइड नहीं लिखना है, ठीक है। ये इसका स्पेसिमेन है रॉ मटेरियल का, तो वही फॉलो करना है आपको। एनी और क्लोजिंग स्टॉक आ गया है, तो अब रॉ मटेरियल को हम टोटल करके बाहर करते हैं। 23 plus 1 lakh plus 1000 minus 15,800, तो आपका रॉ मटेरियल कंज्यूम आ गया 1,08,200। उसी के बाद है closing stock of W I P साढ़े तीन, तो closing stock of W I P तो अपोजिट साइड लिखना है आपको, तो यहां लिख लेते हैं by closing stock of W I P साढ़े तीन। फिर है closing stock of finish good 12,200, ये जाएगा ट्रेडिंग अकाउंट में क्रेडिट साइड। तो क्लोजिंग स्टॉक का आपने फर्स्ट इफेक्ट पास कर दिया है, अब इसका सेकेंड इफेक्ट कहां जाएगा, बैलेंस शीट में एसेट साइड। तो तीनों एक साथ लिखेंगे, टोटल करके बाहर 31,500। तो क्लोजिंग स्टॉक का भी कॉन्सेप्ट जरा इंपॉर्टेंट है, इसको समझना है आपको, ठीक है। अब चलते हैं एडजस्टमेंट नंबर 2 की तरफ। आउटस्टैंडिंग वेजेस डेढ़ हजार, इंश्योरेंस 1200, तो दोनों में ऐड करेंगे हम, वेजेस में डेढ़ हजार ऐड करेंगे, आउटर कॉलम में आ गया 13,500, और इंश्योरेंस में 1200 ऐड करेंगे, आउटर कॉलम में आया 3200। तो पहला इफेक्ट आपने ऐड कर दिया वेजेस का और ऑफिस इंश्योरेंस का। अब इनका सेकंड इफेक्ट कहां आता है, बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड। तो दोनों को मैंने इनर कॉलम में लिखा और प्लस करके 2700 बाहर लिख दिया। अब बच्चों थर्ड एडजस्टमेंट है depreciate machinery by 10% and furniture by 5%। तो फर्नीचर को पहले 10% माइनस कर लेते हैं, 10 तक का बहुत सिंपल होता है, एक जीरो छुपाना होता है, यानी 9000। 90 में से 9 गया यानी 81,000 बाहर आ गया। अब ये इंपॉर्टेंट पार्ट है बच्चों, डेप्रीशिएशन ऑन मशीनरी, ये खर्चा आप लिखोगे Manufacturing account में, क्योंकि ये एसेट्स आपका फैक्ट्री में इस्तेमाल होता है, तो ये 9000 आपको यहां लिखना है Manufacturing account में। अब है डेप्रीशिएशन ऑफ फर्नीचर 5%, 5% निकाल लेते हैं, यानी पहले एक जीरो कम करो, 4000, 4000 आया 10%, उसका आधा कर दो तो 2000, तो 40 में से 2 गया तो 38 बाहर आ गया। अब बच्चों डेप्रीशिएशन ऑफ फर्नीचर का सेकेंड इफेक्ट दिखना है आपको पीनल अकाउंट में डेबिट साइड, क्योंकि ये ऑफिस में यूज होता है, तो ऑफिस के और सेलिंग के खर्चे सब आएंगे पीनल अकाउंट में डेबिट साइड। तो डेप्रिसिएशन ऑफ फर्नीचर यहां आ चुका है, एडजस्टमेंट सारे हो चुके हैं, तो ये एडजस्टमेंट हटा देते हैं, यानी पूरा सम मुकम्मल हो गया। अब इसका लास्ट स्टेप है क्लोज करना, तो पहला क्लोज करेंगे Manufacturing account, और इसमें हमेशा आपका डेबिट साइड ही बड़ा होगा, तो इसका टोटल आप दोनों साइड लिखे 1,59,200, और इस डेबिट को क्रेडिट के टोटल से यानी पांच हजार से माइनस करें तो आपका आंसर आया one lakh fifty four two hundred. और नाम क्या देना इस आंसर को, by trading account cost of production transfer, bracket में लिखना आपको ये। तो बैलेंसिंग फिगर ट्रांसफर हमेशा होता है अपोजिट साइड, तो ये क्रेडिट वाला कहां जाएगा, ट्रेडिंग अकाउंट में डेबिट साइड। नाम उल्टा लिखना है, यहाँ ट्रेडिंग अकाउंट लिखना है और यहाँ पे Manufacturing account लिखना है। तो Manufacturing account का बैलेंस आ गया है, तो अब क्या करेंगे, आप ट्रेडिंग अकाउंट बंद करेंगे। अब ट्रेडिंग अकाउंट में आपको तो पता है मैक्सिमम क्रेडिट साइड ही बड़ा होता है, यहाँ पे भी क्रेडिट साइड बड़ा है दो लाख बारह हजार दो सौ, तो हमने दोनों साइड लिख दिया बड़ा टोटल। अब इस टोटल से क्या करेंगे, डेबिट के टोटल को माइनस कर देंगे तो आंसर आता है ग्रॉस प्रॉफिट कैरिड डाउन forty two five hundred. तो ग्रॉस प्रॉफिट को अब ट्रांसफर कर लेते हैं। हमारा अगला अकाउंट है पीनल अकाउंट, अपोजिट साइड है ना, डेबिट में आया यानी यहाँ पे क्रेडिट में आएगा, by gross profit brought down forty two five hundred. अब क्या करते हैं, पीनल बंद कर लेते हैं, इसका भी 99% तो क्रेडिट बढ़ा होता है, यहाँ पे भी क्रेडिट ही बढ़ा है, है ना, फोर्टी फोर फाइव हंड्रेड है, तो दोनों साइड लिख लेते हैं फोर्टी फोर फाइव हंड्रेड टोटल, और इसको डेबिट के अब टोटल से माइनस करेंगे फोर्टी फोर फाइव हंड्रेड को, तो आपका आंसर आता है नेट प्रॉफिट thirty three thousand three hundred. Net profit आया है तो Capital में क्या करना पड़ता है, हम लोग को ऐड करना पड़ता है। तो Capital में इसको शिफ्ट कर लिए, अब ऐड करके बाहर लिखते हैं one lakh thirty three three hundred. तो बच्चों अब बैलेंस शीट पूरी मुकम्मल हो गई है। हमारा लास्ट स्टेप होता है बैलेंस शीट को टैली करना, यानी दोनों साइड का टोटल सेम आना चाहिए। तो दोनों साइड का मेरा टोटल आता है one lakh sixty six five hundred. तो इस तरह से हमने Manufacturing account F Y B com का फर्स्ट सम मुकम्मल किया, जिसके अंदर फिर से बता दूं आपका रॉ मटेरियल कंज्यूम का फॉर्मेट इंपॉर्टेंट है, और गुड्स के आपको तीन पार्ट आएंगे, रॉ मटेरियल, डब्ल्यू आई पी और फिनिश गुड्स। ठीक है, ओपनिंग डेबिट में आएंगे और क्लोजिंग क्रेडिट में आएंगे। हाँ, रॉ मटेरियल क्लोजिंग आपको उससे माइनस करना है, और रॉ मटेरियल डब्ल्यू आई पी फैक्ट्री के गुड्स हैं इसीलिए फैक्ट्री में आएंगे यानी मैन्युफैक्चरिंग में। फिनिश गुड्स, फिनिश गुड्स यानी तैयार माल है तो ये आएगा ट्रेडिंग अकाउंट में। और इन तीनों के क्लोजिंग स्टॉक हमेशा बैलेंस शीट एसेट साइड में आएंगे। पहले Manufacturing account बंद करें, फिर ट्रेडिंग, फिर पीएनएल, फिर बैलेंस शीट, और लास्ट में आपका बैलेंस शीट क्या हो जाता है बच्चों, टैली। तो इस तरह से हमने आज पहला सम मुकम्मल किया Manufacturing account का। इंशाल्लाह सेकेंड सम जल्दी बनाएंगे। होप सो यहां तक कोई डाउट ना हो। Thank you, thank you for watching the video. God bless you.